आप अगर अपने कर्ली wavy hair के लिए एक बहुत ही low maintenance curly hair care routine चाहते हैं, या फिर आप एवरीडे हेयर वॉश करते हैं, या फिर बहुत फ्रिक्वेंटली हेयर वॉश करते हैं, तो आपको बहुत ही क्विक एंड ईजी सा हेयर केयर रूटीन चाहिए, या फिर आप कोई जेल यूज़ नहीं करना चाहती है, बस एक क्रीम या लीव इन से काम चलाना चाहते, तो आज का वीडियो आपके लिए है। Hi guys, I'm Sanjana from Pretty Curls and welcome back to my YouTube channel. I'm here to help you understand your hair care, skincare, makeup and fashion better. And if it sounds good, give this video a thumbs up and subscribe to my YouTube channel. इस वीडियो में मैं आपको डेली एवरीडे वॉश वाला रूटीन दिखाऊंगी जिसमें कोई क्लैरिफाइंग Shampoo नहीं होगा, नॉर्मल माइल्ड Shampoo ही होगा। और हाँ, मैंने इस वीडियो में सिर्फ हेयर ड्राई करके दिखाया है और फ्लॉपिंग मैंने नहीं किया है। और इस रूटीन से आपका ड्राइंग टाइम हाफ हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने पहले Conditioner से डिटेंगल कर लिया, उसके बाद मैं माइल्ड Shampoo यूज़ कर रही हूँ। माइल्ड Shampoo में मैं आज फ्लिक्स का rosemary anti hair fall Shampoo use कर रही हूँ। ये स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है। इससे अच्छे से मैं स्कैल्प और अपने हेयर को क्लीन कर लूँगी। और अभी उसका ही Conditioner मैं यूज़ कर रही हूँ। इस Conditioner का स्लिप काफ़ी अच्छा है तो मैं उसे ही लगा ले रही हूँ। अच्छे से Conditioner लगा के मैं उंगली से डिटेंगल कर ले रही हूँ क्योंकि मैंने पहले ही डिटेंगल कर लिया था। अब इसको मैं चार पाँच मिनट तक छोड़ दूँगी। और यहाँ पे मैंने ड्रेस चेंज कर लिया क्योंकि वो भीग गया था। अभी मैं एक ही Curl cream यूज़ कर रही हूँ, ये एशबा का Curl cream है। इसका होल्ड डेफिनेशन काफ़ी अच्छा देता है और आ, कोई जेल की ज़रूरत नहीं होती है अगर आप रेगुलर वॉश कर रहे हैं तो। ये अच्छा खासा आपको वन टू टू डेज़ तक अच्छा खासा लॉन्ग लास्टिंग कर्ल्स दे देता है। आप देख सकते हैं मैं कैसे स्टाइलिंग कर रही हूँ। आज मैंने स्टाइलिंग करते वक्त आ, कोई भी एडिटिंग में कट नहीं लगाया है। ये पूरा अनकट वीडियो है आप जो देख रहे हो स्टाइलिंग का। वैसे ही मैं स्टाइलिंग करती हूँ। नॉर्मली मैं प्रेइंग हैंड मेथड से और रेकिंग मेथड से Curl cream and leave in लगा ले रही हूँ। और अभी मैं थोड़ा सा थोड़ा सा स्क्रंच कर ले रही हूँ, अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट कर दूँगी। और मेक श्योर आपके बालों में अच्छा खासा वाटर है। मैं फिर से एक और लेयर लेके और अच्छे से लगा ले रही हूँ क्योंकि मेरा मीडियम कोर्स हेयर है और मेरे बाल उतना वे डाउन नहीं होते हैं और आज मैं जेल यूज़ नहीं करूँगी इसलिए भी। अब मैं एक एक सेक्शन लेके रेकिन करके स्क्रंच कर रही हूँ। मैं यहाँ पे एक बात बता दूँ कि आपको जो डेफिनेशन, ग्लॉस, शाइन, होल्ड मिलता है जेल से वो इससे नहीं मिल पाएगा। इससे आपको सॉफ्ट कर्ल्स मिलेंगे जो कि बहुत ही कम दिनों तक लास्ट करने वाले कर्ल्स देते हैं। मैं अभी स्क्रंच एंड पल्स मोशन में भी कर ले रही हूँ क्योंकि थोड़ा फ्रीज कम हो जाएगा। और ये है रिजल्ट्स, आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा डिफाइंड है। और इसके बाद मैं आपको डे टू वाला भी हेयर दिखाऊंगी। इस क्रीम से थोड़ा सा कास्ट भी आता है, फाइन हेयर में कास्ट ज़्यादा आएगा कोर्स हेयर से ज़्यादा। और ये है मेरा डे टू हेयर, अभी भी अच्छा खासा होल्ड है जबकि मैंने कोई सैटिन बोनेट यूज़ नहीं किया है।
अगर आप एवरीडे हेयर वॉश करते हैं और आपका medium coarse to coarse hair है तो भी आप ये रूटीन फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि आप एवरीडे वॉश ही कर रहे हैं और आपके लिए ये रूटीन आपको डे वन के ख़त्म होने तक एंड डे टू तक आपको अच्छा खासा रिजल्ट दे देगा। और अगर आपके फाइन हेयर है तो आपका डे थ्री डे फोर तक लॉन्ग लास्टिंग कर्ल्स आपको मिल जाएगा। और इस वीडियो में मैंने जो भी प्रोडक्ट्स यूज़ किया है मैं सब डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि यहाँ पे मैंने एयर ड्राइंग किया है, डिफ्यूजिंग नहीं किया है, तब भी मेरा ड्राइंग टाइम हाफ हो गया है क्योंकि मैंने कोई जेल यूज़ नहीं किया है। अगर आपको तुरंत ही निकलना हो तो ज़रूर डिफ्यूज़ करके ही निकले। मैंने यहाँ पे प्लॉपिंग नहीं किया है क्योंकि मुझे नहीं लगता था कि मेरे बालों में उतना ज़्यादा वाटर या फिर प्रोडक्ट है जो कि मुझे ड्राइंग टाइम कट करने के लिए प्लॉपिंग करने की ज़रूरत है। मैं प्लॉपिंग करती तो मुझे लग रहा था कि बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट शोक हो जाएगा और मेरे बाल फिर से frizzy हो जाएंगे क्योंकि मैंने कोई जेल यूज़ नहीं किया है और मेरे बाल कोर्स है। अगर आपको लगता है कि आपको प्लॉपिंग की ज़रूरत है तो आप फोर टू फाइव मिनट्स तक प्लॉपिंग कर सकते हैं। So that's it for this video. If you like it, please give it a thumbs up and subscribe to my YouTube channel if you haven't already. And thanks for watching. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो पे। Bye bye.